नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे प्रित्जकर पुरस्कार के बारे में। देखिए, जो आपका प्रित्जकर पुरस्कार है इसके बारे में डिटेल में एग्जाम में पूछा था, तो जितनी भी इन्फॉर्मेशन इसके बारे में है मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊंगा और साथ ही इस साल के विनर का नाम भी बताऊंगा कि 2019 का जो आपका प्रित्जकर पुरस्कार ये किसे दिया गया है। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो को ध्यान से करिए और देखिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसका PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको जो है इस वीडियो के PDF की लिंक मिल जाएगी। तो आइए बात कर लेते हैं प्रित्जकर पुरस्कार के बारे में। देखिए, जो आपका प्रित्जकर पुरस्कार है ये आपका वार्षिक पुरस्कार है। सबसे पहले तो यही आपको याद रखना है कि ये हर साल वितरित किया जाने वाला पुरस्कार है, यानी कि वार्षिक पुरस्कार है। और देखिए ये पुरस्कार जो है ये किसी भी आर्किटेक्ट को, देखिए ये आर्किटेक्ट जो है ये पूरी दुनिया में से कहीं से भी किसी भी देश से चुना जा सकता है, ठीक है। तो ये पुरस्कार जो है ये आर्किटेक्ट को बेहतरीन कार्य के लिए प्रदान किया जाता है। और देखिए जो आपका ये प्रित्जकर पुरस्कार है, ठीक है, इस पुरस्कार की स्थापना शिकागो के प्रित्जकर परिवार ने 1979 में हयात फाउंडेशन के द्वारा की थी। और देखिए जो आपका प्रित्जकर पुरस्कार है इस पुरस्कार को आर्किटेक्चर का नोबेल प्राइज़ कहा जाता है। तो देखिए ये प्रश्न एग्जाम में कई बार पूछा गया कि निम्नलिखित में से किस पुरस्कार को आर्किटेक्चर का नोबेल प्राइज़ कहा जाता है। तो देखिए जो आपका जवाब होगा सही ये होगा कि प्रित्जकर पुरस्कार जो है यानी कि प्रित्जकर प्राइज़ जो है इसको आर्किटेक्चर का नोबेल प्राइज़ कहा जाता है। तो ये थी इन्फॉर्मेशन प्रित्जकर पुरस्कार के बारे में। अब हम बात कर लेते हैं 2019 का जो प्रित्जकर पुरस्कार है ये किसको दिया जाएगा। तो देखिए जो आपके जापानी आर्किटेक्ट हैं जिनका नाम है अराता इसोजाकी, तो अराता इसोजाकी को जो आपका 2019 का प्रित्जकर पुरस्कार है इसके लिए चयनित किया गया है। और देखिए एक खास बात और है, जो आपके अराता इसोजाकी हैं ये इस पुरस्कार को जीतने वाले दुनिया के छियालीसवें व्यक्ति हैं और जापान के आठवें ऐसे आर्किटेक्ट हैं जिनको ये पुरस्कार दिया जाएगा। और देखिए एक खास बात और है, देखिए जो आपके जापानी आर्किटेक्ट हैं अराता इसोजाकी, इनको जो है इस पुरस्कार स्वरूप एक लाख डॉलर, ठीक है, एक लाख डॉलर की इनाम राशि तथा एक कांस्य पदक दिया जाएगा। और ये कांस्य पदक जो है कुछ इस प्रकार से दिखता है, यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा होगा ऊपर इमेज में। तो ये कांस्य पदक दिया जाएगा और एक लाख डॉलर की इनाम राशि दी जाएगी प्रित्जकर पुरस्कार स्वरूप अराता इसोजाकी को। और देखिए एक खास बात है, ये सम्मान कहाँ पे दिया जाएगा। देखिए इन्हें जो आपका ये सम्मान है, ठीक है, तो ये दिया जाएगा फ्रांस के सेंटा डी वर्सेल्स में मई महीने में, यानी कि जो आपका मई महीना आने वाला 2019 का, तो उसमें जो है ये सम्मान दिया जाएगा, ठीक है, जो आपके जापानी आर्किटेक्ट हैं अराता इसोजाकी को। तो एक बार फिर से हाईलाइट कर देता हूँ। देखिए 2019 का जो प्रित्जकर पुरस्कार है ये दिया जाएगा अराता इसोजाकी को और ये जो है इस पुरस्कार को जीतने वाले दुनिया के छियालीसवें व्यक्ति हैं और ये जापान के आठवें ऐसे जापानी आर्किटेक्ट हैं जिनको ये पुरस्कार दिया जाएगा। और इनको पुरस्कार स्वरूप जो है एक लाख डॉलर की इनाम राशि दी जाएगी और साथ ही एक कांस्य पदक भी दिया जाएगा और ये पदक जो है कुछ इस प्रकार से दिखता है। और देखिए जो आपके जापानी आर्किटेक्ट हैं अराता इसोजाकी, इनको ये सम्मान जो है फ्रांस के सेंटा डी वर्सेल्स में मई महीने में प्रदान किया जाएगा 2019 में, ठीक है। और देखिए पिछली बार जो आपका ये प्रित्जकर पुरस्कार है, ठीक है, इसको जीता था एक भारतीय ने, इनका नाम था बालकृष्ण दोषी, ठीक है। तो इससे पहले जो है जो आपके बालकृष्ण दोषी हैं इस पुरस्कार को जीत चुके हैं और ये बालकृष्ण दोषी ये भारतीय आर्किटेक्ट हैं।
और देखिए जो आपका ये आपके अराता इसोजाकी हैं, इनके बारे में बात कर लेते हैं। ये आपके जो जापानी आर्किटेक्ट हैं, इनके बारे में क्या क्या खास बातें हैं। देखिए जो आपके अराता इसोजाकी हैं, ये एक प्रतिष्ठित वास्तुकार हैं और सिटी प्लानर हैं और सिद्धांतकार हैं, ठीक है। और देखिए जो आपके अराता इसोजाकी हैं, इन्होंने 1986 में वास्तुकला के लिए R I B A gold medal जीता था और साथ ही इन्हें जो है वेनिस आर्किटेक्चरल फेयर उन्नीस सौ छियानवे में लियोन डी ओरो से सम्मानित किया गया था। तो देखिए जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि अराता इसोजाकी एक जापानी आर्किटेक्ट हैं, ठीक है। तो इन्होंने कौन कौन सी चीज़ें बताई हैं मैंने आप, मैं आपको बता देता हूँ डिटेल में। देखिए जो आपके अराता इसोजाकी, इन्होंने लॉस एंजल्स में museum of contemporary contemporary art को बनाया है और साथ ही इन्होंने बार्सिलोना में Palau Sant Jordi indoor sporting arena को बनाया है। और देखिए इटली में जो है इन्होंने इटली के मिलान में एलियांज टावर को बनाया है और साथ ही जो आपका कतर का नेशनल कन्वेंशन सेंटर है इसको भी बनाया है। और साथ ही जापान में कीता क्यूशी की सेंट्रल लाइब्रेरी, ठीक है, इसको बनाया है। और ग्रीस में एम टू तथा जापान में नारा सेंटिनियल हॉल को जो है इन्होंने बनाया, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है इनके द्वारा बनाई गई, इनके निरीक्षण में इसका आर्किटेक्चर जो है इन्होंने इनके द्वारा डिज़ाइन किया गया था। और देखिए जो आपके अराता इसोजाकी हैं, इनके बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन है। देखिए जो आपके अराता इसोजाकी हैं, ये छः दशकों से अधिक समय से जो है इस क्षेत्र में कार्यरत हैं, ठीक है। और इन्होंने एशिया, यूरोप, उत्तरी अमेरिका, मध्य पूर्व और ऑस्ट्रेलिया में सौ से अधिक भवनों का आर्किटेक्चर तैयार किया है। और देखिए जो आपके अराता इसोजाकी हैं, इन्होंने वर्ष उन्नीस सौ चौवन में यूनिवर्सिटी ऑफ टोक्यो से जो है ग्रेजुएशन की डिग्री ली थी आर्किटेक्चर में। तो ये इनके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन थी, आप इसको याद रखिएगा। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा, तो इसको लाइक करके इसको शेयर कर दीजिएगा ताकि और लोग भी जो है इस इन्फॉर्मेशन को ले, ले सकें और इससे लाभ ले सकें, ठीक है। तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन थी प्रित्जकर पुरस्कार के बारे में। देखिए आपको ये सभी चीज़ें याद रखनी है अराता इसोजाकी के बारे में, लेकिन सबसे पहले क्या रखना है कि इनको जो है 2019 के प्रित्जकर पुरस्कार के लिए चुना गया है। और देखिए जो भी चीज़ें मैंने बताई हैं, जैसे कि पुरस्कार राशि वगैरह जो है बताई हैं, कितनी पुरस्कार राशि और कौन कौन सी चीज़ें दी जाती हैं, तो उसको भी याद रखिएगा। देखिए आपको याद रखना है कि जो आपके अराता इसोजाकी हैं, इनको जो है इस पुरस्कार स्वरूप एक लाख डॉलर की इनाम राशि और एक कांस्य पदक दिया जाएगा। और ये जापान के आठवें ऐसे व्यक्ति हैं और साथ ही दुनिया के छियालीसवें व्यक्ति हैं जिनको प्रित्जकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो ये वीडियो जो है इसी के साथ यही समाप्त होता है। और ये सारी इन्फॉर्मेशन आप नोट कर लीजिएगा, इसका PDF भी जो है वीडियो को देख के डाउनलोड कर लीजिएगा। और देखिए वीडियो को लाइक करके इसको शेयर कर दीजिएगा और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि मेरे अगले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिल जाए। और देखिए अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे और Twitter फॉलो करना चाहते हैं, साथ ही हमारे Telegram channel, WhatsApp study group और फेसबुक पेज को लाइक करना चाहते हैं, तो इन सबकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ पे क्लिक करके आप इन सबको ज्वाइन कर सकते हैं। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, thank you and have a nice day.